हेलो फ्रेंड्स, आज हम एंट्रीज करेंगे Cash paid और Cash received की। तो चलिए देखते हैं। First is cash paid to Mohan thousand. हमने मोहन को कैश दिया थाउजेंड, तो जो हमारे पास से जाता है वो क्रेडिट होता है और जो हमारे पास आता है वो डेबिट होता है। कैश हमारे पास से चला गया तो कैश हमारा क्रेडिट में आ गया, बचा क्या यहाँ पर? मोहन बचा, मोहन का नेम है ना, तो मोहन डेबिट में आ गया। Mohan account debit to cash account, cash तो चला गया। कितने? थाउजेंड रुपीज़ डेबिट में, थाउजेंड रुपीज़ क्रेडिट में। नरेशन में एक चीज़ हमेशा याद रखना, सेम क्वेश्चन वाला आता है, बस क्या आता है हमारा आगे बीइंग लग जाता है, बाकी सेम क्वेश्चन वाला। Cash paid to Mohan, okay. अब हम नेक्स्ट पे आते हैं, cash received from Ankit two thousand. हमारे पास क्या आया? Cash received मीन्स हमारे पास कैश आया है, तो कैश अकाउंट डेबिट, डेबिट में आ गया जो हमारे पास आता है, टू थाउजेंड डेबिट में आ गए। और गया क्या, यहाँ पे अंकित का नाम है तो अंकित का नाम यहाँ पर आ गया, cash account debit to Ankit account two thousand, two thousand. Narration में बीइंग आ गया और same cash received from Ankit. Third is cash paid to Ram five hundred. Ram को कैश दिया, जो चीज़ चली गई वो क्रेडिट में आती है, कैश हमारे पास से गया तो टू कैश, और यहाँ पे क्या है Ram, Ram account debit to cash account five hundred, five hundred. Narration being cash paid to Ram. Fourth, cash received from Raj twelve hundred. हमारे पास कैश आया तो कैश डेबिट में आएगा, कैश अकाउंट डेबिट टू, यहाँ पे क्या है Raj, to Raj account twelve hundred, twelve hundred. Narration being cash received from Raj. जो चीज़ हमारे पास से गई हमने दी वो क्रेडिट में जाएगी और जो चीज़ हमारे पास आई है वो डेबिट में आएगी, बस आपको ये याद रखना है।